क्वेश्चन शुरू करेंगे आज के। हम ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने क्वेश्चंस पे चलते हैं, क्वेश्चंस पे चलेंगे और हमारे क्वेश्चंस आज का फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या है? Total emissivity of polished silver compare to black body is. ये बताइए, एमिसिविटी किसी पॉलिश्ड सिल्वर की कंपेयर करें ब्लैक बॉडी से तो क्या होगी? सेम होगी, हायर होगी, वेरी मच लोअर या नन ऑफ this. तो इसका क्या आंसर होगा? इसका क्या आंसर होगा जी? ये किसी सेमेस्टर की क्लास नहीं है नीलेश शर्मा जी, ये एमसीक्यू हो रहे हैं एसएससी जेई के लिए, एसएससी जेई मैकेनिकल के लिए आपके ये क्वेश्चंस हैं एसएससी जेई के लिए। ये किसी भी का हो सकता है, मान लीजिए आपका स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं उसमें भी, तो उसके लिए भी ये हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ओके। ये एमसीक्यू होंगे बच्चे, मिक्स मिक्स टाइप होंगे, तो मिक्स टाइप है ये क्वेश्चंस। ओके, तो राइट आंसर किसका है? किसका है? पराग गोगोई। अच्छा, एमिसिविटी क्या है? एमिसिविटी एमिसिविटी क्या है ये भी आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। एमिशन आप वर्ड समझते हो, एमिशन, तो एमिशन से एमिसिविटी आप समझ सकते हो। तो देखिए, ब्लैक बॉडी की कभी भी किसी से कम नहीं होती है, ठीक है। तो हमारे पास पॉलिश सिल्वर कंपेयर करें ब्लैक बॉडी से तो उसकी सब बहुत कम होगी, पॉलिश सिल्वर की सबसे कम होगी। तो C is the right answer, C is the right answer. शब्द अहमद आपका भी सही है। Next, which of the following property of air does not increase with rise in temperature? की टेम्परेचर राइज कर जाए लेकिन एयर की कौन सी प्रॉपर्टी है जो क्या टेम्परेचर के साथ इंक्रीज नहीं करती, ठीक है। Which of the following does not increase with rise in temperature, की टेम्परेचर बढ़ रहा है और टेम्परेचर के साथ साथ इसकी हमारे पास जो क्वालिटी हमारे पास प्रॉपर्टी है वो भी बढ़ रही है। बताइए जी, बताइए कि इसमें से नहीं इंक्रीज करती, इसमें नॉट, तो हमारे पास देखिए कौन सा है जी। ये राइट आंसर सबका सही होना चाहिए, सबका सही होना चाहिए, सबका सही होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर है जी, जैसा कि मैंने सोचा था जी, पूर्णिमा, स्वाधीन, आशीष, ग्रेट। तो डेंसिटी, डेंसिटी बच्चे उल्टा है, हमारे पास चेंज उल्टा होता है जैसे जैसे हम इंक्रीज करते हैं। लेकिन ये डेंसिटी को एग्जैक्टली हम यहाँ पे डेंसिटी लिक्विड की मान के चलें, लेकिन लिक्विड जो होता है तो उसमें क्या करते हैं, जैसे जैसे टेम्परेचर राइज करता है तो डेंसिटी डिक्रीज करती है, ठीक है। तो हमारे पास ये density is the right answer. Next चलें, in a typically medium Typical medium speed four stroke cycle diesel engine the inlet valve, तो इनलेट वाल्व कब हमारे पास इसमें फोर स्ट्रोक डीजल इंजन में ओपन होते हैं? A open at twenty degree before T D C and close it thirty five degree after B D C, open at T D C and close it at B D C, open at ten degree after T D C and close it twenty degree before bottom dead center and may open or close anywhere. तो मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा, हमेशा पूरे के पूरे आप ऑप्शंस पढ़ें, पूरे के पूरे ऑप्शंस पढ़ें, ऑप्शंस के बिना आगे नहीं जाना है आपने, ऑप्शंस पढ़े बिना नहीं जाना है, तो ऑप्शंस जरूर पढ़ा करो। तो आप ऑप्शन पढ़ो जी। इसका राइट आंसर कितनों का आएगा सही? जी पूर्णिमा जी, ये आप मुझे लगता है लास्ट का ही आंसर दे रहे हैं या इसका है? सुनील चौधरी, स्वाधीन प्रधान, देखते कितना। मयंक गुप्ता जी आपका बी नहीं है जी। तो इसका क्या है, इस आपको याद रखना है, ये वैल्यूज याद रखनी है। आपने क्या करना है कि आपके पास जो वॉल्व टाइमिंग डायग्राम है वो बना के रख लेना है, तो उससे आपको इजी याद हो जाएगा। सी नहीं है बच्चे, पराग परमार, तो A is the right answer. Twenty degree पहले ही टी डी सी से पहले खुल जाएगा और थर्टी फाइव डिग्री बी डी सी के बाद बंद होगा हमारे पास, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, the C sixteen H thirty four which is a straight chain paraffin is assigned as cetane number of, cetane number कितना होगा C sixteen H thirty four का? C sixteen H thirty four का सीटेन नंबर कितना होगा, तो ये आपको बताना है। C sixteen H thirty four इसका सीटेन नंबर कितना होगा जी? जल्दी से क्विक आंसर दिया करो, क्विक क्विक आंसर दिया करो, क्विक, बी क्विक, वेट नहीं करनी है, हमारे पास टाइम नहीं होता इतना, जल्दी करें हम। बीस क्वेश्चन जल्दी से जल्दी खत्म करें, बीस क्वेश्चन के बीस मिनट ही होने चाहिए, इससे ज्यादा नहीं। तो ये मुझे है, ये किसी ने पढ़ा हुआ है या नहीं पढ़ा, देखते हैं किस कितने लोगों ने इसके बारे में पढ़ा है। तो ये है क्या, C sixteen H thirty four है क्या, क्या है ये बच्चे? हमारे पास सी टेन ही होता है। सी टेन का एक फॉर्मूला जो बनता है हमारे पास वो C sixteen H thirty four है, सी टेन ही है। तो सी टेन का नंबर क्या होता है? सी टेन का सी टेन नंबर हंड्रेड ही होता है। So hundred is the right answer. Great, जिन्होंने बी दिया आंसर। ये देखो अब घुमाते हैं क्वेश्चन को, सी टेन नहीं लिखा, सी टेन का फॉर्मूला लिख दिया, तो ये आपको कंफ्यूज करने के लिए थोड़ा सा। Next, polymerization is a chemical process in which molecules of the compound becomes, बताइए पॉलीमराइजेशन में क्या होता है? केमिकल प्रोसेस है तो उसमें मॉलिक्यूल्स के साथ क्या होता है कि लार्जर हो जाते हैं, स्लोअर डाउन हो जाते हैं, स्मॉलर हो जाते हैं, लिक्विड बन जाते हैं, क्या हो जाता है इसका? तो बेसिक क्वेश्चन, बिल्कुल बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन केमिस्ट्री का।
तो बिल्कुल बेसिक वाला क्वेश्चन, तो ये सबका सही होना चाहिए, ये हंड्रेड परसेंट सबका सही होना चाहिए। पॉलीमराइजेशन टेंथ में भी मुझे लगता है टेंथ में भी हम पढ़ते होते हैं इसको, पॉलीमराइजेशन का टेंथ में भी हम पढ़ते होते हैं। तो ये बताइए पॉलीमराइजेशन, तो इसका राइट आंसर क्या है? गगनदीप जी जल्दी, जतिन गुप्ता जी, ये हंड्रेड, जतिन गुप्ता लास्ट वाले का आप रिप्लाई कर रहे हैं हंड्रेड आप। तो ये मेरे पास क्या होता है, पॉलीमराइजेशन में चेन बनती है, आगे आगे चेन बनती है। पॉली मतलब ज्यादा, पॉली वर्ड क्या है, ज्यादा, तो ज्यादा हमारे पास जो जो चेन बन जाती है, तो लार्जर। हमारे पास अश्विन पटेल आप क्या लिख रहे हैं, देखिए A is the right answer. तो लार्जर होता है, लार्जर, ज्यादा चेन बनने बनने लग जाती है आगे। नेक्स्ट देखें, if P one and P two are tight and slack side tension in belt, then the initial tension P one, this is P one, uh, P E, P I, this is P I, neglecting centrifugal tension will be equal to where P C is centrifugal tension. तो बताइए इसका, तो इसका राइट आंसर, इसमें एक ही फंडा है, इसमें एक ही फंडा है, एक ही फंडा है इसमें सिर्फ जी। तो हमारे पास इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर तो निग्लेक्टिंग सेंट्रीफ्यूगल टेंशन, तो हमारे पास क्या होगा इसका जी, तो इसमें सेंट्रीफ्यूगल अगर निग्लेक्ट कर देते हैं तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पैसे पहले ही लिखा है टेंशन पीसी, तो हमने निग्लेक्ट कर देना है, तो हमारे पास C is the right answer, half P one plus P two, ये हमारे पास राइट आंसर। अगर वो कहता है सेंट्रीफ्यूगल टेंशन को आपने लेना है तो ये वाला आंसर डी, डी होगा फिर, तो हमारे पास ये C is the right answer. Next देखें, the coefficient of friction in belt in belt drive depends upon, coefficient of friction में जो है वो डिपेंड किस पे करता है बेल्ट ड्राइव में, मटेरियल ऑफ बेल्ट पे, मटेरियल ऑफ पुली पे, material of belt and pulley and belt velocity. तो ये बताइए जल्दी, ये इजी है क्वेश्चन, ये इजी क्वेश्चन है, तो कुछ इजी कुछ मुश्किल मिक्स क्वेश्चन करेंगे, तो इजी वाला क्वेश्चन बताइए जी। वी वी क्या लिख रहे हो, रॉथ उमाकांत वी क्या लिख रहे हो, तो इसका राइट आंसर जी, और वेट नहीं करेंगे हम, तो three two one here we go, material of belt and pulley. तो हम दोनों को देखेंगे, बेल्ट और पुली दोनों का मटेरियल देखेंगे, उसके पे डिपेंड करेगा कोएफिशिएंट फ्रिक्शन। नेक्स्ट देखिए, Autofrettage is, autofrettage is क्या होता है? ऑटोफ्रेटेज ये जिसने पढ़ा हुआ है बस उसको ही पता है, जिस जिसने इसकी डेफिनेशन पढ़ी है उसको पता है। ऑटोफ्रेटेज क्या होता है? Surface coating process of cylinder for corrosion resistance, heat treatment process है, या process of pre stressing the cylinder to develop residual compressive stresses at inner surface, या a surface hardening process of cylinder to improve wear resistance. तो इसका बताइए जी। डी कौन लिख रहे हैं? डी डी शहब शदब शदब अहमद डी लिख रहे हैं आप। बी, यार इसका राइट आंसर कितनों का सही है? अब राइट वालों का नाम बोलूंगा, राइट राइट वाले बच्चे आप अपने को शाबाशी दे। ये कंपैरिजन बड़ा अच्छा हो जाता है कि देखो एक क्वेश्चन कईयों में कंपैरिजन कर देता है कि कितने लोगों को इसको पता ही, इसका पता ही नहीं है। देखो ये इसका मतलब है इस टॉपिक को आपको शाम को पढ़ना है। इस अब सोने, अब लिख लो कहीं पे कॉपी पे कि मुझे इसका पता नहीं था, मुझे इसके बारे में कंप्लीट नॉलेज लेनी है। तो होता क्या है, it is C, a process of pre stressing the cylinder. अभी मतलब बच्चे क्या है कि पहले ही हम सिलेंडर के ऊपर प्री स्ट्रेसेस डाल देंगे ताकि वो रेजिडुअल कंप्रेसिव स्ट्रेसेस जो अंदर बन रही हैं उसके लिए है, प्री स्ट्रेसिंग होता है। तो इसका नाम दिया है ऑटोफ्रेटेज। नेक्स्ट देखें, ये भी इजी क्वेश्चन है। Maximum fluctuation of energy of flywheel is, maximum fluctuation of energy of flywheel is, तो ये बता दें, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी, ये तो हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए, ये सबका सही होगा। और जिनको कंजूसी आती है बड़ा, मतलब यहाँ पे बहुत खर्चा हो रहा है कि लाइक लाइक बटन दबाने में, तो वो लाइक बटन मत दबाया करो, बाकी दबा दिया करो, ठीक है। एक एक ही आपसे रिक्वेस्ट होती है कि लाइक, जो भी वीडियो देखो लाइक का बटन दबा दो बस। देखो लगता है आपको कि लाइक के लायक है तो लाइक कर दिया करो जी। बताइए इसका राइट आंसर। तो जी, तो इसका राइट आंसर क्या है हमारे पास? मैक्सिमम फ्लक्चुएशन। फ्लक्चुएशन क्या होता है? कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। तो उसमें क्या होगा? चेंज देखना है, किसका देखना है हमारे पास? एनर्जी का। तो इसमें राइट आंसर क्या है हमारे पास? पराग, पराग आपका गलत है, अश्विन पटेल सी लिख रहे हो। तो ये होता है मैक्सिमम एंड मिनिमम का। जैसे हमारे ना, जैसे इंडियन टीम में हमारे पहले, अब तो तो भी बीच में टीम ठीक हो गई थी, नहीं तो पहले ये था कि पता ही नहीं, एक दिन तो जीतते थे, मतलब चार सौ रन को भी इन्होंने चेज कर देना है, और कभी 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 पचास पे ऑल आउट हो जाते थे। तो उनकी फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा होती है, मैक्सिमम और मिनिमम में चेंज बहुत ज्यादा है। तो वो जो चेंज है वो फ्लक्चुएशन है, उनकी फ्लक्चुएशन है। तो वो फ्लक्चुएशन है कि मैक्सिमम और मिनिमम बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन है यार, इतना थोड़ा है। कोई एक आधा दोस्त, हमारे ऐसे दोस्त होते हैं कि भाई तू बता, तुझे बीस हजार की जरूरत है तो भी बता, तीस हजार की जरूरत है तो बताइए, कोई बात नहीं। और आपने अगले दिन हजार रुपए मांग रहे, अरे यार हजार तो नहीं है, तो वो फ्लक्चुएशन हो जाती है, फ्लक्चुएशन है उनकी बातों में। अ फ्लाईव्हील is used, तो ये बताइए। नमस्ते जी, नमस्ते। तो फ्लक्चुएशन को इस तरह से याद रखो कि फ्लक्चुएशन कितनी है। अब बिजली की फ्लक्चुएशन हमारे एरिया में बिजली की फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा, कभी तो बहुत ज्यादा आ जानी है और कभी कभी वोल्टेज बहुत कम। तो इसका राइट आंसर फ्लाईव्हील वाले का, फ्लाईव्हील is used. तो फ्लाईव्हील किस लिए यूज करते हैं? तो फ्लाईव्हील किस लिए यूज करते हैं जी? To limit the fluctuation of speed during each cycle, to control the mean speed of the engine, to maintain a constant speed, to come into action when the speed varies. तो इसका राइट आंसर, हम्म इसमें भी थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि आ, कुछ स्टूडेंट्स हैं, जैसे गगन जी ने आपने सी लिखा है तो आपके माइंड सी कह रहा है, लेकिन क्लोज जो ज्यादा क्लोज है राइट आंसर वही होगा जो इसके ज्यादा क्लोज है। सी जो कह रहे हैं, तो थोड़ा सा पढ़ो इसको। तो ये देखो, to limit the fluctuation of speed during each cycle, हर एक साइकिल में फ्लक्चुएशन को लिमिट करना है। कांस्टेंट स्पीड आप मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, कांस्टेंट स्पीड नहीं मेंटेन, आप फ्लक्चुएशन की लिमिट ला रहे हो कि अचानक बहुत ज्यादा चेंज, अचानक बहुत ज्यादा कम, ये नहीं, ठीक है। तो फ्लाईव्हील इसलिए यूज करते हैं। नेक्स्ट देखिए, ट्रांजिशन फिट, ये तो पता ही होगा। ट्रांजिशन फिट ये मुझे लगता है हर किसी को पता होगा, हर किसी को पता होगा। ट्रांजिशन फिट जी, ये बता दीजिए, ट्रांजिशन फिट हर किसी को पता होना चाहिए जी। क्या होता है ट्रांजिशन? ट्रांजिशन होता है, एक बात करें ना, बीच की कोई चीज ट्रांजिट हो रही है। ट्रांजिट वर्ड, इंग्लिश के वर्ड को समझा करो। ट्रांजिट क्या होता है? अभी रास्ते में जो मटेरियल होता है हम उसको ट्रांजिट मटेरियल बोल देते हैं। ट्रांजिट रास्ते में है, बीच में है अभी कहीं पे, तो ट्रांजिट क्या है ये बताइए। प्रैक्टिस सेट बच्चे, ये मेरी वेबसाइट ही है gear institute डॉट इन, तो प्रैक्टिस वहीं पे आप कर सकते हो। थोड़ी बहुत अभी मैंने कम पे, पेपर डाले, लेकिन धीरे धीरे मैं इसके एम सी क्यू सारे डाल दूंगा। एक महीने टोटल, एक महीना या पंद्रह दिन लगेंगे तो मैं सब डाल दूंगा। सर मेरी क्लास का टाइम डेली नाइन थर्टी होता है, नाइन थर्टी मैं डेली क्लास लेने की ट्राई करता हूँ, पर प्रॉमिस नहीं करूंगा जी। इसमें क्या होता है, Tolerance zone of hole and shaft overlap, overlap कर जाते हैं। टॉलरेंस जोन जो होते हैं होल और शाफ्ट के ओवरलैप कर जाते हैं, उसको कहते हैं ट्रांजिशन फिट, ट्रांजिशन फिट, ठीक है। जब हमारे पास देखो हमने क्या करना होता है, कुछ हमारे पास ऐसे मटेरियल बनाते हैं जो धक्के से फिट करने पड़ते हैं, हमें पूरा फोर्स लगा के फिट करने पड़ते हैं, तो ट्रांजिशन में रखते हैं हम उसे, ट्रांजिशन फिट में रखते हैं। हॉट वर्किंग, इसके कारण क्या होगा, increase toughness and ductility, increase surface finish, increase hardness and strength, produce accurate dimension for parts. तो बताइए इसका क्या होगा हॉट वर्किंग से। अशोक जी मैं एसएससी जेई के लिए ही करवाता हूँ मोस्टली सारा कुछ, तो गेट के लिए नहीं है मेरा बहुत ज्यादा मटेरियल, लेकिन आप एसएससी जेई के लिए इनफ है। आप मेरी वीडियोस देखो, प्लेलिस्ट ओपन करो। तो इसका राइट आंसर बताइए। सचिन जी आपका क्या क्वेश्चन है? सचिन जी का आप, आपका मैसेज नहीं पड़ा बच्चे, सॉरी, देख लेता हूं मैं। इसका राइट आंसर शदब, आप ए ऑप्शन ही लिख दिया करो, कोई बात नहीं, अकेला ऑप्शन लिख दिया करो। हम्म तो ये स्वाधीन सी नहीं है जी, सी नहीं है, रॉथ आप सी सी नहीं है। तो हमारे पास देखिए टफनेस इंक्रीज होती है और डक्टिलिटी इंक्रीज करती है हॉट वर्किंग से। इंक्रीज क्या करती है, टफनेस और डक्टिलिटी दोनों इंक्रीज करती है। तो ये दोनों इंक्रीज करेंगी हॉट वर्किंग से, हॉट वर्किंग से। बताइए next, in shaft basis system the basis shaft is one. Basis shaft, shaft basis जो सिस्टम है उसमें क्या होता है बताइए। When upper deviation is zero, when whose uh, whose upper and lower deviation is zero, whose lower deviation is zero and none of above. मेरी इंग्लिश ज्यादा बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है तो माफ करना अगर कहीं गलती से कुछ वर्ड गलत बोला जाए, ठीक है। टाइम पास से स्कूलों से पढ़े हैं यार, ठीक है, तो नाम ही ऐसा था स्कूल का, आप खुद समझ सकते हो, मिनी पब्लिक हाई स्कूल। मैं गलत नहीं कहूंगा स्कूल को कभी भी, लेकिन डिफरेंस कहीं ना कहीं क्रिएट होता है। तो आज भी जो फ्लुएंसी के साथ इंग्लिश नहीं बोलना और कहीं ना कहीं इंग्लिश में अटकना, तो वहां हम स्कूलिंग का सोच लेते हैं कई बार, ठीक है। वैसे तो गलत बात है, सोचना नहीं चाहिए, लेकिन कुछ फर्क तो पड़ता है। तो इसका बताइए जी, इसका बताइए। अश्विन पटेल ए कह रहे हैं, ए, और पराग जी ए। तो A is the right answer. जब अपर डेविएशन जीरो हो, अपर डेविएशन जीरो हो शाफ्ट बेसिस सिस्टम में, तो उसका A is the right answer. Okay next, rolling contact bearing are classified according. Rolling contact bearing जो है वो किस तरह से क्लासिफाई किए जाते हैं? Type of rolling element, direction of load, magnitude of load या बोथ ए एंड बी। तो ये बताइए, ये बताइए, ये बताइए।
Oh great Sachin Raghav ji, so what should be done? Dalmia Bharat group coming for campus drive. तो बच्चे मैं तो यही कहूंगा, पहले तो कंपनी के बारे में डिटेल पूरी निकालो, कंपनी क्या करती है, क्या बनाती है, जैसा उनका रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंगली सब्जेक्ट भी पढ़ो, ठीक है। जैसे ना अभी एक चंडीगढ़ में हुआ पब्लिक हेल्थ का पेपर हुआ, पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट था, उनके लिए JE रखने थे, लेकिन उन्होंने क्या कर रखा है, JE के पेपर में पब्लिक हेल्थ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे हुए हैं, हेल्थ रिलेटेड क्वेश्चन पूछे हुए हैं, क्योंकि उनकी रिक्वायरमेंट ये है कि पब्लिक हेल्थ के लिए JE रखना है। अब चाहे JE का काम जो मर्जी हो, लेकिन उसने पब्लिक हेल्थ के बारे में पूछा, तो आप अपनी कम, उस कंपनी के बारे में पता करो। तो जी इसका D is the right answer. तो टाइप ऑफ रोलिंग एलिमेंट भी है और डायरेक्शन ऑफ लोड, ठीक है। तो सर जो आप क्वेश्चन पूछ रहे थे, मैं एंड ऑफ the video आपके साथ बात कर लूंगा बच्चे। मुझे लग, कई बार ऐसा लगता है डिस्टर्ब ना करूं बाकियों को, तो बाकी कई ऐसे हैं जिनको सिर्फ एमसीक्यू से मतलब है, किसी चीज से मतलब नहीं है। Okay, after reaching the yielding stage while testing a mild steel specimen strain, तो उसके साथ स्ट्रेन क्या हुआ, यील्डिंग स्टेज पर आने पे माइल्ड स्टील स्पेसिमेन के स्ट्रेन पे क्या डिफरेंस पड़ेगा, कांस्टेंट होगा, डिक्रीज करेगा, increase without increasing in load and none of above. Okay Sachin ji, मैं सचिन राघव आपके साथ लास्ट में बात कर लूंगा, ठीक है। तो मैं लास्ट में बात कर लूंगा, मैं गलत मानता हूं इस चीज को कि बाकियों को डिस्टर्ब करूं। Sir nothing is difficult, sir power plant is more difficult. कोई कोई चीज डिफिकल्ट नहीं है, दिक्कत है कि हमें समझ नहीं आ रही है बस। तो इसका राइट आंसर मयंक गुप्ता जी क्या लिख रहे हो आप? ए ए कहां से आ गया? ए समीर खत्री जी ए कहां से आया? तो आप ये लगाओ पहले कि यील्डिंग स्टेज क्या है, यील्ड यील्डिंग स्टेज क्या है, उसके बारे में भी साथ साथ सोचो। नन ऑफ अबव नहीं थे अरे यार, किसी का किसका राइट आंसर है? मुझे गलत लग रहा है, ये गलत बात है, आपको ये पता होना चाहिए यील्डिंग पॉइंट का। मेरी स्ट्रेस स्ट्रेन वाली वीडियो में मैंने इतने प्यार से एग्जांपल ऐसी ऐसी दी दे रखी है ना, आप उसको प्लीज एक बार देख लेना, प्लीज एक बार देख लेना, आपको सारा समझ आ जाएगा। जी पूर्णिमा आपका ठीक है, अश्विन पटेल आपका ठीक है। देखिए हमारे पास यील्डिंग स्टेज को समझो, यील्डिंग स्टेज ऐसी स्टेज है, ये एक तरह ना दोस्ती में जैसे ना हम, मैं आपको बार बार बताता हूँ, इसकी छोटी सी एग्जांपल जल्दी से बता दूंगा, टाइम नहीं वेस्ट करूंगा आपका। ये देखिए हमारे पास जो पहला पॉइंट होता है, इलास्टिक पॉइंट जो होता है हमारे पास, उसमें क्या करते हैं हम कि अगर जितना खींचोगे उतना खींचा जाएगा, लेकिन अगर लोड छोड़ोगे तो वापस आ जाएगा। यही होता है ना, यही हमारा दोस्ती में भी होता है। दोस्ती में भी हमारे साथ जितना मर्जी मजाक कर लो, फिर वापस फिर वापस फिर वापस, लेकिन एक टाइम ऐसा आ जाता है कि बस लिमिट आ गई, अब अब बातें ये मत कर, नहीं तो अपनी लड़ाई बढ़ जाएगी। तो इसी तरह हमारे पास कि ये इसमें भी होता है कि हम क्या करते हैं, लोड नहीं इंक्रीज करते फिर भी स्ट्रेन बढ़नी शुरू होती रहती है, स्ट्रेन बढ़ती रहती है। एक पॉइंट ऐसा आ जाता है, मत मत कर, अब मत कर, पंगे मत ले, नहीं तो अपनी यील्डिंग पॉइंट आ जाएगा, और यील्डिंग पॉइंट आ जाएगा एक बार फिर ये स्ट्रेन बढ़ेगी और अचानक से फिर दोस्ती टूटेगी। A material capable of absorbing large amount of energy before fracture is known as. Material capable of absorbing large amount of energy before fracture. Fracture से पहले वो बहुत एनर्जी अगर अंदर समा सकता है तो उसकी क्या है, वो डक्टिलिटी है, टफनेस है, रेजिलेंस है या शॉक प्रूफ है? ये क्या है इसका राइट आंसर? जी इसका राइट आंसर, कोई बात नहीं आशीष सोनी जी, कोई बात नहीं जी। इसका राइट आंसर, इसका सभी सबका सही होना चाहिए। रंजीत प्रधान आप सी लिख रहे हैं। देखिए फ्रैक्चर तक की बात कर रहा है और रेजिलेंस किस कहां तक होता है? रेजिलेंस होता है हमारा इलास्टिक पॉइंट तक हम देखते हैं। रेजिलेंस इलास्टिक पॉइंट के बाद नहीं होता, ये फ्रैक्चर तक की बात कर रहा है। जब हम कहे कैसे कहते हैं ना कि यार ये बंदा बड़ा टफ है, ये बंदा बड़ा टफ है कि ज्यादा लोड सहन कर सकता है, जब तक ये टूटेगा नहीं ये यहीं खड़ा रहेगा, बड़ा टफ बंदा है, तो इसलिए ये टफनेस होती है। अब आम एग्जाम्पल में, आम दुनिया में एग्जाम्पल ढूंढो, जतिन गुप्ता जी रेजिलेंस नहीं होता, फ्रैक्चर नहीं, रेजिलेंस जो होता है वो हमारा इलास्टिक पॉइंट तक ही होता है, इससे ज्यादा नहीं होता। तो आपको ये चीज समझनी होगी। नेक्स्ट देखिए सेवनटीन, ये इजी है। The neutral axis of beam is subjected to dash stress. Neutral axis of beam is subjected to dash stress. बताइए न्यूट्रल एक्सिस पे स्ट्रेस क्या होती है बीम के? हम्म ये आप बी जो राइट आंसर दे रहे हैं किसका दे रहे हैं? इसी का ना, इसी के सेवनटीन। अच्छा सेवनटीन अब आया, सॉरी आपका लेट चल रहा होगा जी। अब देखते हैं सेवनटीन आपके सब पास आ चुका होगा। अब जल्दी क्लिक करो, जल्दी, स्पीड स्पीड स्पीड, अपना टारगेट पूरा होना चाहिए। आधे घंटे में बीस क्वेश्चन होने चाहिए, थर्टी मिनट्स ट्वेंटी क्वेश्चन। तो मैं और इंक्रीज करने की कोशिश करूंगा, थर्टी में थर्टी क्वेश्चन होने चाहिए आपके। और आप में से अगर जो एस एस सी की तैयारी कर रहा है दो सौ ढाई सौ क्वेश्चन एक दिन में नहीं कर रहे हैं, गलत बात है। इससे भी ज्यादा अगर कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। तो zero zero is the right answer. Neutral axis, beam के न्यूट्रल एक्सिस पे जीरो स्ट्रेस होती है। Two high rolling mill consist of two rolls which rotate. तो टू हाई रोलिंग मिल्स हैं, तो उसमें हमारे पास जो रोल्स हैं वो कैसे रोटेट करते हैं? At same speed in same direction, at same speed in but in opposite direction, at different speed in same direction, at different speed and in opposite direction. तो ये बताइए मुझे, इसका बताइए।
इसका क्या होगा हमारे पास राइट आंसर? तो थोड़ा सा लैग करती होती है वीडियो, आप पीछे होते हैं थोड़ा सा, तो कुछ सेकंड ही पीछे होते हैं, लेकिन क्या बात है यार, मजा आता है यूट्यूब से। सलाम है यार यूट्यूब को कि क्या चीज बना दी, मतलब मजा आ गया। पढ़ पढ़ने और पढ़ाने दोनों का मजा आता है। आपके साथ बातें भी हो जाती हैं, डर क्या चल रहा है और पता नहीं कौन कौन से कहाँ कहाँ से आप बैठे हो और कहाँ से जुड़ रहे हो मेरे साथ, बड़ा मजा आता है आपके मैसेज पढ़ के। तो B is the right answer. तो हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन सही हो गया, हंड्रेड परसेंट सबका सही है। Nineteen, loam sand is a mixture of, ये भी हंड्रेड परसेंट का सही होना चाहिए, ये हंड्रेड परसेंट का सही होना चाहिए। अश्विन पाटिल पटेल आपने ये रेशो खराब कर दी थी। अश्विन पटेल आपको पढ़ने की बहुत ज्यादा जरूरत है, अश्विन पटेल आपको पढ़ने की बहुत ज्यादा जरूरत है। मैं पहले से बोल रहा हूं, जिस जिसको बोलता हूं ना नाम, वो पढ़ना ज्यादा शुरू कर दो, ठीक है। और ये फिर कहूंगा बहुत ज्यादा कंपटीशन बढ़ रहा है बच्चे, पहले से, पहले ऐसा कंपटीशन नहीं होता था किसी टाइम। किसी टाइम जो दिल्ली जाता था सिर्फ वही टॉप करता था, अब कुछ भी, ठीक है। मैं चंडीगढ़ से हूं सर, चंडीगढ़ से, चंडीगढ़ के पास एक गांव है जीरकपुर, वहां से हूं मैं। तो ये इसका राइट आंसर क्या है? तो B is the right answer. Mayank Gupta, Sunil Chaudhary, सबने आपने राइट आंसर दिया। फिफ्टी परसेंट सैंड होती है और फिफ्टी परसेंट क्ले होता है लोम सैंड में, लोम सैंड में। ये भी लास्ट और इसका भी राइट आंसर सबका सही होना चाहिए। The draft और taper allowance on casting is generally, तो बताइए जी इसका। और बच्चे मेरी वेबसाइट को प्रमोट, जैसे आपने मेरा साथ दिया यूट्यूब में, इस वेबसाइट को प्रमोट करने में भी आप मेरा साथ दें। और इसमें बहुत ज़्यादा मैंने अभी काम करना है, बहुत ज़्यादा कर रहा हूँ, और आप प्लीज़ इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आप तो आपके पास ना लिंक आएगा मान लो एम सी क्यू का, वो आप आगे फॉरवर्ड करेंगे तो आप मेरी हेल्प जरूर करेंगे इसमें, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या है। तो इसका राइट आंसर हमारे पास ड्राफ्ट अलाउंस, टेपर अलाउंस किस लिए दिया जाता है? ताकि इजी से रिमूवल हो सके, इजी रिमूवल हो सके, बाहर जब निकाले इजीली निकल सके। तो one to two M M per metre तक होता है, ठीक है। तो इतना होता है हमारे पास, ये होता है हमारे पास, ओके। तो आप इसमें और दूसरा देखो बच्चे, इसमें क्या होता है कि आप कमेंट भी कर सकते हैं, जैसे अभी मैंने किया है, तो ये यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं आप मेरी वेबसाइट पे, तो कमेंट करेंगे वो मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा।
और जैसे वही सेम कि अगर YouTube में ऊपर आती वीडियोस तो इसमें हमारे पास जो ये पोस्ट होती हैं वो आगे आती हैं, ठीक है। तो ये मेरे साथ जुड़े, उसमें ये मेरी वेबसाइट है gear institute डॉट इन, तो इस पे आए और अपना व्यू दें, कैसी लगी वेबसाइट आपको, कैसी नहीं लगी है, क्या है। और ये देखो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, तो एक बार जरूर आओ, इसको करो। तो यहाँ पे देखो अभी तो कम एक तीन ये इतने मैंने एम सी क्यू डाले, तो धीरे धीरे इसको बढ़ा रहा हूँ, डेली बेसिस पे इसको बढ़ाऊंगा। और हाँ जी, अब नंबर बताएं, नंबर पराग के दस और मयंक के तेरह और बाकियों के बाकियों के क्या कितने हैं मार्क्स जी, बाकियों के मार्क्स कितने हैं जी? सर पावर प्लांट मैं करूंगा सर, अभी मैं सबकी फरमाइश तो सॉरी पूरी नहीं कर पाऊंगा कि अगर जो कह रहा है कि हर कोई मैं नहीं कर पाऊंगा, तो कोशिश अपनी तरफ से मैं मैक्सिमम कराने की होती है। अभी अभी नहीं कुछ कह सकता अभिषेक अभिषेक जी। लक्ष्य त्यागी आपके पंद्रह हैं, ग्रेट लक्ष्य त्यागी जी, ग्रेट। ओके ji, this was from my side, आप क्लास लीव कर सकते हैं। This is twenty question was there, तो यही थे। No no twelve marks, twelve marks Jatin ji के, तो ये प्लीज इसको इंक्रीज कर रहे। लक्ष्य जी पंद्रह, तो आपके अगर बीस में से अठारह ठीक हो रहे हैं तो मतलब क्या है कि आप इस एम सी क्यू को पढ़ चुके हैं काफी अच्छे से, तो ज्यादा से ज्यादा करें, ठीक है। आप लीव कर सकते हैं बच्चे क्लास, अभी मैं सिर्फ एक आधे क्वेश्चन नहीं लूंगा, वही बात कर रहा हूं। अगर देखिए कंपनी की बात करूं तो कंपनी में दो चीजें आप नोट करना, एक तो कंपनी की प्रोफाइल देखो कि कंपनी क्या कर रही है, क्या उसकी रिक्वायरमेंट है, अगर मैन्युफैक्चरिंग में है, अगर उसमें क्वालिटी में उनको बंदे चाहिए, कैसा बंदा चाहिए, वो सब कुछ आपको पता होना चाहिए उसके बारे में, ठीक है। और दूसरा उनके रिलेटेड अगर आपको सब्जेक्ट, उनके रिलेटेड मतलब वहां पे हीट ट्रीटमेंट अगर होती है उनके अगर प्लांट में, सब कुछ आपको ना वेबसाइट पे मिल जाएगा, उनकी वेबसाइट खोलो सब सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है, तो आपको वो मिल जाएगा। और ओके गुड नाइट जी, गुड नाइट। तो वहां पे आप देख सकते हैं, वहां से आपको डिटेल मिल जाएगी और उसके बाद अपना पढ़ना स्टार्ट करो। और जो सब्जेक्ट बोल दिया कि this is my favourite subject, तो उसका धज्जिया उड़ा दो, कुछ भी मत छोड़ो उसमें, ठीक है, पढ़ो और करो। Okay ji, okay okay great, thank you so much for being there, और इसी तरह मेरे साथ जुड़ते रहें। Thank you, thank you so much.